हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मलाई कोफ्ता। जैसा इसका नाम है उतनी ही टेस्टी ये रेसिपी है। वैसे तो ज़्यादातर लोग इसे Restaurant से ही ऑर्डर करते हैं, लेकिन आप चाहें तो इसको बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। एकदम मुँह में घुल जाने वाले कोफ्ते बनाएँगे, बिल्कुल परफेक्ट, बहुत आसानी से। तो चलिए इस टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार हरी इलायची, दो तेज पत्ता और एक इंच अदरक का टुकड़ा। सभी चीज़ों को सौते कर लेंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पर लो टू मीडियम रखना है। फ्लेम को आप बहुत हाई ना रखें। अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च। तो ये जो हरी मिर्ची है बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। अगर ज़्यादा तीखी हरी मिर्ची हो आपके पास तो आप एक ही डालें। फिर हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को मैंने थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। प्याज को भी हम तीन से चार मिनट तक लगातार चलाते हुए पका लेंगे। प्याज को हमें ओवर कुक नहीं करना है, इसे हमें ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। बस जब ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी, ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, इसे हम इतना ही पकाएँगे। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। तीन से चार मिनट के बाद इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर को भी मैंने थोड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकने देंगे। तो टमाटर को हमें एकदम सॉफ्ट होने तक पका लेना है। अब इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक और एक चम्मच धनिया पाउडर। नमक को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। हम इसमें डाल देंगे 10 से 12 काजू। तो यहाँ पर हम मलाई कोफ्ता के लिए ग्रेवी बना रहे हैं। तो जो भी हम क्रीमी वाली ग्रेवी बनाते हैं ना, जो भी मखनी ग्रेवी होती है, तो उसके लिए हमें काजू ज़रूर से ऐड करना है। अब हम इसमें डाल देंगे मुट्ठी पर हरा धनिया। तो इसके लिए हमें यहाँ पर धनिया के डंठल लेने हैं। बहुत ज़्यादा ग्रीन पार्ट आप ना लें, इसमें हमें धनिया के ज़्यादातर डंठल ऐड करने हैं। अब हम इसे ढक देंगे और दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। तीन मिनट हो गए हैं। ये देखिए जो टमाटर है ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और सभी चीज़ों को ठंडा होने देंगे। तो सभी चीज़ें ठंडी हो गई हैं। अब हम इसमें से जो तेज पत्ता है उसे निकाल लेंगे। अगर आपको दालचीनी का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद ना आता हो तो आप उसे भी निकाल लें। अब सभी चीज़ों को हम एक मिक्सर जार में डाल देंगे। फिर इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो इसका हमें एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है। देखिए इस तरीके से। अब एक कढ़ाई में डाल देंगे दो बड़े चम्मच बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे। जब बटर मेल्ट हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। हमें यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर नहीं लेना है, हमें कश्मीरी लाल मिर्च लेनी है। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती, लेकिन इससे जो हमारी ग्रेवी बनेगी उसका कलर एकदम परफेक्ट आएगा।
इसे हम आधे मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है, नहीं तो हमारी जो ग्रेवी है उसमें कड़वापन आ जाएगा। अब जो हमने ग्रेवी के लिए पेस्ट बना के रखा था, उसे हम छान लेंगे। तो यहाँ पर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी हम मलाई कोफ्ता बनाते हैं ना तो उसकी ग्रेवी का जो टेक्सचर है वो एकदम स्मूथ और क्रीमी होना चाहिए। तो इसके लिए हमें सारी चीज़ों को इस तरीके से छान कर लेना है। जो पेस्ट है इसे हम छान लेंगे ताकि इसमें अगर थोड़े बहुत भी बड़े रेशे हैं तो वो निकल जाए। तो जब भी आप शाही पनीर बनाते हैं या फिर कोई भी बहुत रिच वाली ग्रेवी की सब्ज़ी बनाते हैं ना तो आप पेस्ट को हमेशा इस तरीके से छान कर यूज़ करें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पर मीडियम रखना है। तो यहाँ पर आप ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं, इसका कलर भी कितना अच्छा है और टेक्सचर भी एकदम परफेक्ट है। लेकिन हमें यहाँ पर थोड़ी सी गाढ़ी और पकी हुई ग्रेवी चाहिए। वैसे तो हमने सभी चीज़ों को पहले पका लिया था, लेकिन अभी हमें ग्रेवी को थोड़ा सा और पकाना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर आधा कप पानी और ऐड कर दिया है। तीन से चार मिनट तक इसे पकने देना है। तो तीन से चार मिनट के बाद ये देखिए जो ग्रेवी है ये पककर तैयार है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इसे हमें इतना पतला रखना है, इसे हम बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, इसे मिला लेंगे और अब इसमें डाल देंगे ये दो से तीन बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम। क्रीम आप ज़रूर से ऐड करें, इसी से जो ग्रेवी है वो ज़्यादा रिच और टेस्टी बनेगी। बस लास्ट में डाल देंगे थोड़ी सी रोस्टेड कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था, उसका पाउडर बना लिया है। आधा छोटी चम्मच के लगभग मैंने वो ऐड कर दिया है। तो कसूरी मेथी भी हमें ज़रूर से डालनी है। इसे हम एक बार मिला लेंगे। तो ये हमारी मलाई कोफ्ता के लिए ग्रेवी बनकर तैयार है। बहुत रिच और क्रीमी ये ग्रेवी बनी है। तो यहाँ पर मैंने जो भी चीज़ें ग्रेवी में ऐड की हैं वो आपको सभी की सभी ऐड करनी है। अगर आप एकदम परफेक्ट मलाई कोफ्ता बनाना चाहते हैं तो सभी चीज़ें आप इसी तरीके से ऐड करें। तो ग्रेवी बन के तैयार है। अब हम कोफ्ते बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया ये डेढ़ सौ ग्राम पनीर। इसे ग्रेट कर लेंगे। जो पनीर है उसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर हमें निकाल लेना है। तो आप इसे किसी भी कॉटन के कपड़े से या फिर टिश्यू पेपर से इसका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है उसको सोक कर लें। अब पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे और फिर इसे हल्का सा मैश कर लेंगे। तो हाथों से इसको इस तरीके से मैश कर ले। इसे बहुत ज़्यादा मैश करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस इसका जो ये दाने वाला टेक्सचर है ना वो थोड़ा सा हमें स्मूथ कर लेना है। तो पनीर हमारा स्मूथ हो गया है। अब मैंने एक आलू लिया है, उसे भी हम ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को उबाल लेंगे और फिर उसे भी ग्रेट करके इससे कोफ्ते बनाएँगे। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसे ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हो तो आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा बहुत मावा भी ऐड कर सकते हैं, पचास ग्राम के लगभग। मैंने मावा ऐड नहीं किया है। अब हम इसमें डाल देंगे मैदा। तो ये मैंने इसमें एक चम्मच मैदा ऐड कर दी है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच मैदा और ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मैदा हमें ऐड नहीं करनी है। अगर आप यहाँ पर ज़्यादा मैदा ऐड करेंगे तो जो कोफ्ते हैं वो टाइट हो जाएँगे।
अब इसमें डाल देंगे एकदम बारीक कटा हुआ काजू, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ी सी बारीक कटी हुई किशमिश और एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। इसी के साथ इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच नमक, आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर और आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर। तो फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च ली है मैंने, उसका आधा चम्मच ऐड कर दिया है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सभी की सभी चीज़ें आपको इसमें डालनी है, इसी से जो कोफ्ता है उसका टेस्ट एकदम परफेक्ट आएगा। अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेते जाएँगे और इस तरीके से हाथ में रोल करते हुए इसके बॉल्स बना लेंगे। यहाँ पर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो ये बॉल्स हैं उसका टेक्सचर एकदम स्मूथ होना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना हो, क्योंकि अगर इसमें क्रैक्स होंगे तो ये फ्राई करते टाइम फट सकती हैं। इसी तरीके से हम सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। इन्हें हमें एकदम स्मूथ रखना है, इसका जो टेक्सचर एकदम स्मूथ होना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना हो। तो इतने मिक्सचर में हमारे 10 से 12 कोफ्ते बनकर तैयार हो जाएँगे। अब हम एक बाउल में ले लेंगे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। एक बार इन कोफ्तों को कॉर्नफ्लावर में कोट कर लेंगे और फिर हाथ में इसको दोबारा से रोल कर लेंगे ताकि जो कॉर्नफ्लावर है वो कोफ्ते पर चिपक जाए। अब एक कढ़ाई में ऑयल गरम कर लेंगे और फिर एक एक करके कोफ्तों को कढ़ाई में डाल देंगे। जब आप कोफ्तों को फ्राई करें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो ऑयल है वो मीडियम हॉट होना चाहिए। जब आप इसके अंदर ये कोफ्ते डालें तो देखिए जो बबल्स हैं बहुत हल्के हल्के आने चाहिए, बहुत ज़्यादा बबल्स इसमें ना आए। अगर ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो एक तो ये कोफ्ते फट सकते हैं, दूसरा ये बाहर से तो ब्राउन हो जाएँगे पर अंदर से इनमें कच्चापन आएगा। बीच बीच में हम ऑयल को इस तरीके से घुमाते रहेंगे ताकि एक तो जो कोफ्ते हैं वो एक जगह से जले ना, इनके ऊपर ज़्यादा ब्राउन स्पॉट्स ना आए और ये सभी तरफ से इवनली फ्राई हो जाए। जब ये हल्का सा फ्राई होकर ऊपर आ जाएँगे तो हम इसके ऊपर इस तरीके से चम्मच से इनको घुमाते जाएँगे। तो बीच बीच में आपको ऑयल को इस तरीके से चलाते रहना है ताकि कोफ्ते सभी तरफ से इवनली फ्राई हो। जब ये इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे, अच्छे से फ्राई हो जाएँगे तो बस हम इनको निकाल लेंगे। ऑयल के टेम्परेचर को आपको ध्यान से कंट्रोल करके रखना है। जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए। फ्लेम को आपको बहुत लो भी नहीं रखना है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा लो पर आप इनको फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो ये हमारे सारे कोफ्ते बनकर तैयार हैं। अब हम इनको सर्व करेंगे। अभी हम कोफ्तों को सर्व करते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपको कोफ्ते कभी भी ग्रेवी के अंदर नहीं डालने हैं। जब आप इसे सर्व करें तो जिस बर्तन में आप इसको सर्व कर रहे हैं तो पहले उसमें थोड़ी सी ग्रेवी डालें और उसके बाद उस पर गर्मा गर्म कोफ्ते डाल दें। फिर इसके ऊपर हम थोड़ी सी ग्रेवी पोर करेंगे, क्योंकि अगर आप गरम कोफ्तों को गरम ग्रेवी के अंदर डाल देंगे तो फिर ये पिघल जाएँगे और उसके अंदर घुल जाएँगे। अब इस पर डाल देंगे थोड़ी सी फ्रेश क्रीम।
और फिर इस पर स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा सा एक कसूरी मेथी का पाउडर। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स इसमें से। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से बना के ट्राई करें। जब भी आप कोई भी स्पेशल रेसिपी बनाना चाहते हो तो आप एक बार मलाई कोफ्ता को ज़रूर से बना के ट्राई करें। ये इतनी टेस्टी है और जब आप घर पे इसको बनाते हैं ना तो इतनी टेस्टी बनती है कि Restaurant से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो इसे आप नान के साथ, पूरी पराठे जिसके साथ चाहें सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान रेसिपी है, थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन जो रेसिपी है वो पहली बार में बिल्कुल परफेक्ट बनती है। कोई भी स्पेशल टिप्स और ट्रिक्स नहीं चाहिए होते। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की रेसिपी। आप भी एक बार मलाई कोफ्ता को ज़रूर से बना के ट्राई करें और आपका जो भी एक्सपीरियंस है वो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में बताएँ। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर ज़रूर से फॉलो करें हमसे जुड़े रहने के लिए। आपसे फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.